Hello everyone, welcome back to my channel WISDOM ACADEMY. So जो लास्ट वीडियो मैंने DSSSB post के रिगार्डिंग बताई थी, तो मैंने आपसे बोला था कि DSSSB को जो है अपना कैलेंडर रिलीज़ करना है। बट येस, कैलेंडर रिलीज़ करने से पहले DSSSB ने जितनी भी पोस्ट के जो फॉर्म भरवा रखे हैं वो पहले उनकी एग्जाम डेट देगा, ठीक है। उन एग्जाम डेट के बाद ही जो DSSSB अपने कैलेंडर के लिए कोई स्टेप लेगी। सो आप लोग देख सकते हो कि वो जो भी पोस्ट DSSSB ने भरवाई थी उन सबकी जो डेट है वो आ चुकी है। तो आप लोग यहाँ पे आपकी स्क्रीन पर डेट देख सकते हो कि 18/3/2023 मीन्स 18 तारीख को लाइब्रेरियन का एग्ज़ाम होगा और असिस्टेंट आर्चिस्ट ग्रेड 1 और टेलर मास्टर 3 शिफ्ट, शिफ्ट इंचार्ज यानी 4 पोस्ट का एग्ज़ाम होगा एक ही दिन में 18/3 को, यानी 18 मार्च को librarian, assistant archivist grade, tailor master और शिफ्ट इंचार्ज का एग्ज़ाम है और लाइब्रेरियन का 3 शिफ्ट में एग्ज़ाम है। और सो क्योंकि लाइब्रेरियन की थोड़ी सी वैकेंसी ज़्यादा थी, हो सकता है बच्चों ने ज़्यादा फॉर्म फिल करे हो। तो यहाँ पे सबका पोस्ट कोड भी लिखा हुआ है। देखो एक्चुअली, अ, मैंने आप लोगों के साथ शेयर करा था कि DSSSB पहले इनकी डेट निकालेगी, ठीक है। तो देखो क्या होता है, DSSSB दिसंबर, जनवरी, फरवरी के स्टार्टिंग में इसमें एग्ज़ाम नहीं लेती, ठीक है। इन 3 महीनों में DSSSB exam नहीं लेती क्योंकि DSSSB का एक स्पेसिफिक ड्रेस कोड होता है, उस वजह से तो वो जो है कुछ फॉलो नहीं कर पाते वो क्राइटेरिया, तो दिसंबर में DSSSB exam नहीं लेती। तो मैंने आपसे कहा था कि DSSSB जब भी एग्ज़ाम लेती है तो उससे ठीक 20-25 दिन पहले उसको बच्चों को बताना पड़ता है, मीन्स मिनिमम 25 डेज तो एग्ज़ाम से पहले हर एक पोस्ट के लिए उसको देने पड़ते हैं। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि 18 तारीख है, पूरा एक महीना है, एक महीने पहले DSSSB ने बताया है। तो उस टाइम पे मैंने आपके साथ शेयर किया था कि जो आपकी एग्जाम डेट आ सकती है वो मोस्ट प्रोबेबली फरवरी मार्च के स्टार्टिंग में या मार्च के एंड में हो सकती है। तो आप देख सकते हो कि अभी जो है मिड में एग्जाम है, मिड मार्च में एग्जाम है, वहाँ से आपके मार्च में एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। और डेफिनेटली जैसे ही इन पोस्ट के एडमिट कार्ड आ जाएंगे या स्केड्यूल वगैरह पूरा बन जाएगा तो जो DSSSB की रिमेनिंग पोस्ट है वो आनी स्टार्ट हो जाएंगी। तो वो उसका सीक्वेंस क्या हो सकता है कि देखो पहले जो रिमेनिंग है, जो DSSSB को पोस्ट निकालनी थी लेकिन वो उन्होंने वापस ले ली थी, तो उनको आने के लिए मतलब ऐसे आएगा कि पहले पीजीटी की वैकेंसी आएंगी, फिर टीजीटी की और फिर टीचर की, प्राइमरी टीचर की। और प्राइमरी टीचर में भी देखो आपको पता है डीओई और एमसीडी जो है वो एग्जाम कंडक्ट कराता है। बट येस I know आपको पता चल गया होगा कि जो एमसीडी की जो वैकेंसी थी, जो एमसीडी की पर्टिकुलर पोस्ट थी, वो एमसीडी ने वापस ले ली है, ठीक है। तो अभी ये नहीं पता कि एमसीडी उन पोस्ट को दोबारा निकालेगा या हो सकता है कि उन पोस्ट में थोड़ी सी पोस्ट ऐड करके ज़्यादा वैकेंसी निकलेगी। तो अभी एमसीडी की वैकेंसी का तो नहीं पता, लेकिन येस जो प्राइमरी टीचर में आपको डीओई और एनडीएमसी की वैकेंसीज देखने को मिल सकती है। मीन्स कंबाइंड वैकेंसी भी हो सकती है और अलग-अलग भी डीओई और एनडीएमसी, एनडीएमसी की, बट एमसीडी की वैकेंसीज का अभी कुछ नहीं पता। बाकी फिलहाल अभी जिनके भी एग्जाम है उनको ऑल द बेस्ट, आप इन एग्जाम्स की तैयारी करो और इन एग्जाम्स के बाद ही, बल्कि हो सकता है कि एक दो हफ्ते बाद ही जब जैसे इनका सारा स्केड्यूल वगैरह तैयार हो जाएगा आपको DSSSB की तरफ से नोटिस आने स्टार्ट हो जाएंगे, मतलब वैकेंसी हमारी आनी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। So be prepare, mentally prepare हो जाओ फटाफट से अपने आप को KVS से फ्री करके। ऐसा नहीं है कि आप फिर पढ़ाई छोड़ दोगे, फटाफट से DSSSB की प्रिपरेशन में लग जाओ।
बाकी सारी पोस्ट का तो है क्योंकि पीजीटी कॉमर्स की भी वैकेंसी आनी है, टीजीटी की भी वैकेंसी आनी है, बट येस प्राइमरी टीचर का भी थोड़ा सा डाउट है। बाकी वो जैसा भी होगा वो टाइम के साथ आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अट्ठारह तारीख को, अट्ठारह मार्च को हमारा लाइब्रेरियन का एग्जाम है और उन्नीस मार्च को पीजीटी ईवीसीजी मेल का और फीमेल दोनों का ही एग्जाम है। सेम उन्नीस तारीख को पीजीटी इंग्लिश और मेल फीमेल दोनों का एग्जाम है, ठीक है। डीओई एग्जाम कंडक्ट कराएगा ऑब्वियसली, पीजीटी टीजीटी की पोस्ट है तो। फिर उसके बाद सीधे संडे के बाद फ्राइडे को एग्जाम है चौबीस तारीख को, जहाँ पे आपका साइकोलॉजी पीजीटी मेल और फीमेल का आपकी पोस्ट है, क्योंकि टीजीटी में साइकोलॉजी सब्जेक्ट होता ही नहीं है। पीजीटी में हॉर्टिकल्चर और पीजीटी पंजाबी फीमेल का एग्जाम है। इसके बाद पच्चीस तारीख को टीजीटी कंप्यूटर साइंस का एग्जाम है और छब्बीस तारीख को असिस्टेंट टीचर की जो वैकेंसी निकली थी अप्रॉक्स हंड्रेड और डोमेस्टिक साइंस टीचर की जो वैकेंसी थी उनका एग्जाम है। सो यही रिमेनिंग पोस्ट थी जिनके फॉर्म भरे गए थे और वैकेंसी का नहीं पता था, तो उनकी ही डेट आ गई है, ठीक है। इसके अलावा I don't think so कि कोई ऐसी पोस्ट है जो रिमेनिंग है, और अगर है भी तो वो जल्दी उसके रिगार्डिंग आपको नोटिस देखने के लिए मिल जाएगा, क्योंकि बहुत सारी इकट्ठे ही फॉर्म DSSSB ने भरवाए थे, तो उनमें से छः सात पोस्ट का यहाँ पे डेट आ गई है, बाकी रिमेनिंग भी डेट आ जाएंगी और उसके बाद न्यू वैकेंसी के रिगार्डिंग आपको नोटिफिकेशन मिलने स्टार्ट हो जाएंगे।